आपका पहला सवाल है, कौन से ग्रह पर सूर्य पश्चिम की तरफ से निकलता है? आपका ऑप्शन है ए अरुण, बी बुध, सी शुक्र, डी शनि। सही जवाब है ऑप्शन ए अरुण। आपका अगला सवाल है, कौन से देश में सबसे ज्यादा झीलें हैं? आपका ऑप्शन है A Kenya, B Vietnam, C Finland, D Korea. सही जवाब है ऑप्शन सी फिनलैंड। आपका अगला सवाल है, भारत में निर्मित पहले कंप्यूटर का क्या नाम था? आपका ऑप्शन है A Abhimanyu, B Eklavya, C Siddharth, D Chanakya. जवाब जानने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें प्लीज। सही जवाब है ऑप्शन सी सिद्धार्थ। आपका अगला सवाल है, तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क कौन से प्रदेश में है? आपका ऑप्शन है A Madhya Pradesh, B Gujarat, C Rajasthan, D Manipur. सही जवाब है ऑप्शन डी मणिपुर। आपका अगला सवाल है, भारत की सबसे साफ नदी कहाँ पर स्थित है? आपका ऑप्शन है A Chhattisgarh, B Meghalaya, C Kerala, D Jammu. सही जवाब है ऑप्शन बी मेघालय। आपका अगला सवाल है, प्लास्टिक को सड़ने में कितने वर्ष लगते हैं? आपका ऑप्शन है ए 450 वर्ष, बी 800 वर्ष, सी 200 वर्ष, डी 100 वर्ष। सही जवाब है ऑप्शन ए 450 वर्ष। आपका अगला सवाल है, कौन से देश में एक भी खेत नहीं है? आपका ऑप्शन है A Japan, B Kenya, C Singapore, D Korea.
सही जवाब है ऑप्शन सी सिंगापुर। आपका अगला सवाल है, कौन से देश के लोग कुत्ते को पालना सबसे अधिक पसंद करते हैं? आपका ऑप्शन है A Bahrain, B France, C Japan, D America. सही जवाब है ऑप्शन डी अमेरिका। आपका अगला सवाल है, कौन से जानवर के दूध में सबसे ज्यादा प्रोटीन होता है? आपका ऑप्शन है ए भैंस, बी भेड़, सी ऊंट, डी बकरी। सही जवाब है ऑप्शन बी भेड़। आपका अगला सवाल है, कौन से देश में प्लास्टिक के नोट चलते हैं? आपका ऑप्शन है A America, B Australia, C Sri Lanka, D Korea. जवाब जानने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें प्लीज। सही जवाब है ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया। कौन सी सब्जी खाने से खून साफ होता है? आपका ऑप्शन है ए पपीते की, बी आलू की, सी केले की, डी लौकी की। सही जवाब है ऑप्शन ए पपीते की। आपका अगला सवाल है, कौन से देश में हरा सूर्य दिखाई देता है? आपका ऑप्शन है ए चीन में, बी नॉर्वे में, सी कांगो में, डी जापान में। सही जवाब है ऑप्शन बी नॉर्वे में।